नमस्कार दोस्तों, NITI Aayog के बारे में यहाँ पे बात करेंगे। NITI Aayog अक्सर ही न्यूज में रहता है। डेली का शायद ही कोई न्यूज़पेपर दिन का ऐसा होता होगा जिसमें NITI Aayog से रिलेटेड कोई छोटी मोटी न्यूज ना हो। बहुत important policy think tank, planning commission को हटा के NITI Aayog बना। अभी NITI Aayog कैसे काम करता है उसके बारे में इस वीडियो में बात करेंगे, लेकिन एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है कि NITI Aayog ने क्या-क्या काम किए हैं और उसके रिस्पेक्ट में पहले ही यूट्यूब में मैंने वीडियोस अपलोड करके रखी हैं। अभी कुछ दिन पहले ही मैंने एक वीडियो बनाई थी जहां पे मैंने बताया था कि कौन-कौन से इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स रिसेंटली NITI Aayog ने लिए हैं। तो NITI Aayog से रिलेटेड दो इंपॉर्टेंट जो वीडियोस मैंने बना रखी हैं उनके लिंक भी मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा और उसके करस्पॉन्डिंग मैंने कुछ इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स NITI Aayog की इंफॉर्मेशन को बताते हुए अपनी वेबसाइट पे भी अपलोड कर रखे हैं Harshit Dwivedi डॉट कॉम पे, तो उनके लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिए, आपको तीन चार इंपॉर्टेंट लिंक्स मिल जाएंगे जिससे आपको NITI Aayog की करंट अफेयर से रिलेटेड जो भी न्यूज है वो आपको पता चल जाएगी और वो ज्यादा जरूरी हो जाती है एग्जाम्स पर्सपेक्टिव से। क्योंकि यहाँ Ramesh Singh में NITI Aayog से ये चैप्टर नंबर फाइव खत्म हो रहा है, तो डिटेल में देखेंगे कि NITI Aayog कैसे बना और ये कैसे काम करता है। मिड दो हज़ार चौदह में एक बहुत ही स्ट्रांग और स्टेबल गवर्नमेंट सेंटर पे आई और ये जो स्टेबल गवर्नमेंट थी ये बहुत से चेंजेस करना चाहती थी, ओवरऑल एडमिनिस्ट्रेशन के तरीके को बदलना चाहती थी, कुछ रिफॉर्म्स लेके आना चाहती थी। और इस रिफॉर्म प्रोसीजर में इस नई सरकार ने जो सबसे पुरानी बॉडी थी उसको अबॉलिश किया और ये क्या थी? प्लानिंग कमीशन। नाइनटीन फिफ्टी में बनी थी ये planning commission as an executive body और तब से बाप बन के प्लानिंग कर रही थी ये प्लानिंग कमीशन, लेकिन प्लानिंग कमीशन के यहाँ पे हटा दिया और उसको जगह लेके आए NITI Aayog. कभी-कभी हलवा क्वेश्चन भी आ जाते हैं यूपीएससी में। उसी साल यूपीएससी में सवाल आया था कि भाई प्लानिंग कमीशन को हटा के जो नई बॉडी बनाई गई उसका नाम क्या था, तो national institute for transforming India. तो यहां पे जब NITI Aayog भारत सरकार ने बनाया, केंद्र सरकार बीजेपी की, तो इसको बोला टीम इंडिया। टीम इंडिया मतलब कि एक ऐसी बॉडी जहां पे पूरा इंडिया एक टीम की तरह मिलकर काम करेगा देश की प्रोग्रेस के लिए। ठीक है भाई, अच्छी अच्छी बातें सारी सरकारें करती हैं। अब आप यहां पे देखोगे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये होती है कि प्लानिंग कमीशन को हटा के अगर NITI Aayog सरकार ने बनाया है तो सरकार बोलेगी ये रेवोल्यूशनरी स्टेप है, हमने पुराने सारे फ्लॉज को ठीक कर दिया। जो पुरानी सरकारें थी जो प्लानिंग कमीशन पे काम कर रही थी वो क्या बोलेंगी कि ये तो पॉलिटिकल गिमिक है, नाम ही तो बदला है, काम तो प्लानिंग कमीशन जैसा ही है। तो अलग-अलग आप कह सकते हो प्लेयर्स अपने अपने हिसाब से किसी एक पर्टिकुलर चीज का अलग-अलग असेसमेंट करते हैं। एक्चुअली में प्लानिंग कमीशन ने कैसा काम किया और NITI Aayog ने कैसा काम किया ये आप तीन से चार या पांच या छह साल के पीरियड में भी नहीं बता सकते, इसके लिए एक लंबा समय चाहिए। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहां पे NITI Aayog पॉलिसी फॉर्मुलेट करेगा, सरकार को उस पॉलिसी को रिकमेंड करेगा, सरकार जब पॉलिसी इंप्लीमेंट करेगी ग्राउंड लेवल पे तो वो इंप्लीमेंट कैसे हो रही है इसको इवेलुएट करेगा NITI Aayog. तो ये आप नटशेल में देखो तो NITI Aayog का काम है। अभी NITI Aayog पहले दस साल में काम कैसे करेगा इसके असेसमेंट के बेसिस पे हम पता चल पाएंगे कि NITI Aayog ने कैसे काम किया। क्योंकि प्लानिंग कमीशन का असेसमेंट तो 1950 से लेकर 2014 तक जो प्लानिंग कमीशन ने किया उसके बेसिस पे होता है, लेकिन NITI Aayog तो आया ही 2014-2015 में, 1 जनवरी 2015 को NITI Aayog सेटअप किया गया। तो तब से लेके अब तक जो कुछ भी NITI Aayog ने किया है ना उसके बेसिस पे आप ये कह सकते हो कि प्लानिंग कमीशन से बहुत अच्छा है और ना ही आप ये कह सकते हो कि खराब है। तो आप क्या कह सकते हो कि समय लगेगा ये पता करने में कि NITI Aayog एक्चुअली किस प्रकार से काम कर रहा है, क्योंकि इस प्रकार की बॉडीज के काम लॉन्ग टर्म में ही समझ में आते हैं। ठीक है भाई, तो ये चीज है NITI Aayog के रिस्पेक्ट में। अब बात करते हैं ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया की। Transforming the development agenda of India, सरकार का टारगेट था कि जिस प्रकार से डेवलपमेंट हो रहा है देश का, उस पूरे के पूरे एजेंडा को हम बदल के रख देंगे, और इसमें काम कौन करेगा, तो NITI Aayog काम करेगा। तो प्लानिंग टू नीति, मतलब पहले प्लानिंग कमीशन प्लान करता था, अब नीति मतलब हमारी नीति क्या है, हमारे आगे बढ़ने का तरीका क्या है। तो अब कह सकते हो कि नीति भी एक प्रकार की पॉलिसी है। नीति का मतलब क्या होता है, पॉलिसी होता है, और प्लानिंग में भी कहीं ना कहीं पॉलिसी इन्वॉल्व थी। तो ओवरऑल अगर आप देखोगे तो पिछले छह डेकेड्स में इंडिया जिस प्रकार से इवॉल्व हुआ है पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, सोशली, टेक्नोलॉजिकली और डेमोग्राफिकली, इन एवोल्यूशन से आए हुए चेंजेस को इनकॉर्पोरेट करके एक नए सिरे से एडमिनिस्ट्रेशन बनाने वाली बॉडी की तरह से NITI Aayog को लाया गया। हालांकि ये कहना गलत होगा कि प्लानिंग कमीशन हमेशा पुरानी मेथडोलॉजी पे काम कर रहा था, प्लानिंग कमीशन में भी एवोल्यूशन हो रहे थे। 10वें, 11वें, 12वें फाइव ईयर प्लान में हमने देखा कि प्लानिंग कमीशन में भी कहीं ना कहीं एवोल्यूशन हुए हैं। तो ट्रांसफॉर्मिंग इंडिया में सरकार को लगा कि जो नया इंस्टीट्यूशन है this will function as a catalyst developmental process में, इनेबलिंग environment में ये काम करेगा, होलिस्टिक अप्रोच लेगा। ठीक है, कुछ खास बातें थी यहाँ पे NITI Aayog की जिसको समझने की कोशिश करते हैं। सबसे पहले डेफिनेटली NITI Aayog में एक बहुत पॉजिटिव चीज हुई कि स्टेट के रोल को बढ़ाया गया है, स्टेट्स के रोल को NITI Aayog में और स्ट्रांग किया गया है, स्टेट्स को यहाँ पे पार्टनर बनाया गया, बराबर का पार्टनर बनाया गया नेशनल डेवलपमेंट में। खासकर जो गवर्निंग काउंसिल है ना आपकी NITI Aayog में, वहां पे स्टेट्स को बहुत वैल्यू दी गई और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म के सिद्धांत को यहाँ पे लेके आया है। एक्चुअली में कोऑपरेटिव फेडरलिज्म भी आया है यहाँ पे और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म भी आया है। कोऑपरेटिव फेडरलिज्म क्या है कि राज्य की सरकार केंद्र की सरकार के साथ कोऑपरेट करेगी, गवर्निंग काउंसिल में बैठ के राज्य की सरकारें अपने इनपुट्स देंगी और केंद्र की सरकार वो इनपुट्स लेगी थ्रू NITI Aayog, और ओवरऑल होलिस्टिक बेसिस पे यहाँ पे प्लानिंग होगी। कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म कैसे कि भाई आपस में थोड़ा बहुत कंपटीशन भी होगा, ये कंपटीशन एक्चुअली राज्य की सरकारों में होगा, तो राज्य की सरकारें आपस में कॉम्पिटिट करेंगी, उसके लिए NITI Aayog समय समय पर अलग अलग कंपटीशन के प्रोग्राम्स चलाएगा, जिसके बेसिस पे अलग अलग राज्य की सरकार तेजी से डेवलपमेंटल आउटकम्स को लाने की कोशिश करेंगी ताकि लोगों के लिए कुछ भला किया जा सके, अच्छा किया जा सके।
फिर NITI Aayog एक हब होगा of internal as well as external resources, मतलब कि गुड गवर्नेंस क्या होता है, बेस्ट प्रैक्टिसेस क्या होती हैं, इन सबको NITI Aayog डेवलपमेंटल प्लानिंग के प्रोसेस में इम्बाइब करने की कोशिश करेगा। एक प्रकार की तरीके से ये थिंक टैंक की तरह काम करेगा। एक थिंक टैंक, ऐसा थिंक टैंक जिसके पास हर डोमेन का ज्ञान है और उस डोमेन के ज्ञान के दम पे हर लेवल पे स्ट्रेटेजिक एक्सपर्टीज के साथ सरकार क्या कर रही है बताने की कोशिश करेगा, मतलब सरकार क्या करे लोगों के हिसाब से इसको डायरेक्ट करने की कोशिश करेगा NITI Aayog. तो कुल मिला के एक ऐसा थिंक टैंक जिसके पास सारे रिसोर्सेज हैं, सारे स्टैटिस्टिक्स हैं, सारे टेक्निकल नॉलेज है, एक पर्टिकुलर फील्ड के एक्सपर्ट्स वहां बैठे हुए हैं जो कि सारे इनपुट्स दे रहे हैं और उन इनपुट्स के आधार पे एक स्ट्रेटेजिक एक्सपर्टीज के साथ सरकार लोगों के लिए काम करेगी तो डेफिनेटली अच्छा काम होगा। और कोलैबोरेटिव प्लेटफॉर्म है, तो भाई इसकी प्रोग्रेस को मॉनिटर करने के लिए, जो गलतियां हैं स्कीम्स में उनको खत्म करने के लिए, अलग-अलग केंद्र सरकार की मिनिस्ट्रीज के बीच में कोऑर्डिनेशन करने के लिए, केंद्र सरकार का राज्य की सरकारों के साथ कोऑर्डिनेशन करने के लिए ये NITI Aayog लाया गया। ठीक है, प्लानिंग कमीशन ने बहुत लंबे समय तक इंडिया के लिए काम किया, लेकिन पिछले पैंसठ सालों में चीजें बहुत बदल गई हैं। 1950 से लेके जब प्लानिंग कमीशन बना उन्नीस सौ, दो हज़ार पंद्रह तक की अगर आप बात करो, 2014 तक की, तो हो गए पैंसठ साल। तो इन सालों में डेफिनेटली इंडिया के काम करने का तरीका बदला है। क्या क्या बदला है? तो सबसे पहले हुआ है डेमोग्राफिक शिफ्ट। इंडिया की पॉपुलेशन तीन गुना बढ़ गई है। अब इंडिया की पॉपुलेशन 121 करोड़ हो गई है। अब तो खैर और ज्यादा हो गई है, 2014 की बात हो रही है। उसके बाद आप देखोगे कि 30 करोड़ लोग अर्बन इंडिया में ज्यादा रह रहे हैं। 55 करोड़ तो यूथ हैं, ओके, लगभग 55 करोड़ यूथ की आबादी बढ़ी जो कि 35 साल से कम की उम्र के हैं। तो ओवरऑल इतनी ज्यादा आबादी हो गई है। जिस समय पे हमारा देश आजाद हुआ था, जब प्लानिंग कमीशन बना था, आबादी बहुत कम थी, अब बहुत ज्यादा है। तो इस चेंज्ड डेमोग्राफिक शिफ्ट के चलते एक चेंज्ड बॉडी की जरूरत है जो ज्यादा अच्छी तरीके से लोगों की प्रायोरिटीज को समझ पाए। नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पे इकोनॉमिक शिफ्ट की। जब हम आजाद हुए थे और जब हमारा पहला फाइव ईयर प्लान आया था, उस समय पे कहीं ना कहीं पैसों के रिस्पेक्ट में चीजें बहुत कम थी। आजाद हुए थे तो उस समय पे जीडीपी कितनी थी? दस हजार करोड़ की। और अब जीडीपी कितनी पहुंच गई है? लगभग हंड्रेड लाख करोड़ पे पहुंच गई है, जब ये आपका NITI Aayog यहाँ पे आया है। एट करंट प्राइसेस है, मार्केट प्राइस पे पूरा का पूरा फिगर है। तो कुल मिला के आप कह सकते हो कि जीडीपी एक्स्ट्राऑर्डिनरी तरीके से बढ़ी है। और जब हम आजाद हुए थे, जिस समय पे प्लानिंग कमीशन बना था, उस समय हमारी जीडीपी में एक मेजर शेयर था एग्रीकल्चर का, लेकिन अब ये एग्रीकल्चर का शेयर बहुत बन चुका, गिर चुका है। जब हम आजाद हुए थे 50% से ज्यादा हमारी जीडीपी का एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूट करता था। अब हमारी जीडीपी का हार्डली 15 या 16% एग्रीकल्चर कंट्रीब्यूट करता है। बारहवें फाइव ईयर प्लान में जो प्लान साइज था वो 43 लाख करोड़ था, और जब फर्स्ट फाइव ईयर प्लान बना था तो 2400 करोड़ का प्लान लेआउट था।
तो कुल मिला के इकोनॉमी और फाइनेंशियल टर्म्स में अगर आप देखोगे, एब्सोल्यूट नंबर्स में देखोगे, तो इकोनॉमी लीप्स एंड बाउंड से बढ़ी है। बहुत ज़्यादा पैसे अब आ गए हैं और कहीं ना कहीं इस इंक्रीज्ड एक्सपेंडिचर, इस इंक्रीज्ड फाइनेंशियल लेआउट के चलते एक रिफॉर्म्ड सोच की जरूरत है और वो रिफॉर्म्ड सोच कहीं ना कहीं NITI Aayog से आएगी, ऐसा बोला जा रहा है। फिर नेक्स्ट जो लॉजिक है वो है shift in the private sector. भाई Indian Economy में सरकार का इन्वॉल्वमेंट किस हिसाब से है, इसमें बहुत चेंजेस हुए हैं। ये बात तो देखिए मैंने आपको पहले की वीडियो में चिल्ला चिल्ला के बताई है कि 1990s तक सरकार बहुत ज्यादा इंटरफेयर करती थी इकोनॉमिक एक्टिविटी में, और खासकर जो सरकार की पब्लिक सेक्टर इंडस्ट्रीज थी ये बड़े डोमिनेंट पोजीशन में थी। ये परफॉर्म करें चाहे ना करें, प्रॉफिटेबल रहें चाहे लॉस में रहें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, सरकार पब्लिक सेक्टर को ही प्रमोट करेगी। लेकिन 1991 के बाद चीजें बदली और 1991 के बाद जब चीजें बदलेंगी तब प्राइवेट सेक्टर यहाँ पे इन्वॉल्व होगा, और जब प्राइवेट सेक्टर इन्वॉल्व होगा तो ये जो कमांड और कंट्रोल इकोनॉमी पहले चलती थी ना, ये बदल जाएगी। और आज की डेट में directing, calibrating, supporting and regulating ये वाला काम आ जाएगा सरकार का। तो पहले सरकार का काम क्या था? कमांड करना, कंट्रोल करना, जो सरकार बोल दे रही वही होगा। लेकिन अब सरकार केवल डायरेक्ट करेगी, रिस्पॉन्स को कैलिब्रेट करेगी, सपोर्ट करेगी, रेगुलेट करेगी मार्केट इकोसिस्टम को, और यहाँ पे पब्लिक सेक्टर का इन्वॉल्वमेंट आ जाता है। तो कुल मिला के अब आप देखोगे कि सरकार का इन्वॉल्वमेंट इकोनॉमी में काफी कम हो गया है। जो मेजर इन्वॉल्वमेंट इकोनॉमी में वो है प्राइवेट सेक्टर का, और कहीं ना कहीं सरकार को प्राइवेट सेक्टर के फैसिलिटेटर की तरह देखने की कोशिश करनी है। इसीलिए प्लानिंग कमीशन जैसे ऑर्गेनाइजेशन जो बिल्कुल ही सेंट्रलाइज तरीके से प्लानिंग करते हैं, हालांकि मैं पहले भी आपको बता चुका हूं कि 10वें, 11वें, 12वें फाइनेंस प्लान में बिल्कुल सेंट्रलाइजेशन नहीं है, बट फिर भी ओवरऑल अगर आप प्लानिंग कमीशन का असेसमेंट करोगे तो आपको सेंट्रलाइजेशन की टैक्टिक्स ज्यादा देखने को मिलेगी। और उसी सेंट्रलाइजेशन के चलते जरूरत यह थी कि एक ऐसी बॉडी आई जाए जिसमें States को ज्यादा इंपॉर्टेंट मिले, और वो NITI Aayog थी। फिर नेक्स्ट बात की जा रही है यहाँ पे फोर्सेज ऑफ ग्लोबलाइजेशन। भाई रिसेंट डिकेड्स में देखा गया है, खासकर 1990s के बाद ये देखा गया है कि दुनिया ग्लोबल विलेज बन गई है। मॉडर्न ट्रांसपोर्ट है, फटाक से फ्लाइट पड़िए, प-, पकड़िए, दुनिया के किसी कोने से किसी कोने में पहुंच जाएंगे। कम्युनिकेशंस बहुत फास्ट है, दुनिया के किसी भी कोने में बैठे हो आप एक व्हाट्सएप कॉल से या फोन कॉल से दुनिया के किसी भी और कोने से जुड़ सकते हो। इंटरनेशनल मार्केट्स कनेक्ट हो गए हैं, ट्रेड और कॉमर्स कंट्रीज के बीच में बहुत बढ़ गया है, ठीक है ना। और ये जो ट्रेड एंड कॉमर्स है ये फिजिकल गुड्स में भी है और वर्चुअल गुड्स में भी है, टेंजिबल इनटेंजिबल दोनों प्रकार के गुड्स में ट्रेड हो रहा है। तो इंडिया से स-, कपड़े बन के भी बाहर के मार्केट में बिकते हैं, बाहर के देश के प्रोडक्ट्स इंडिया में आके बिकते हैं और हमारे सॉफ्टवेयर सर्विसेज में बाहर बिकती हैं। तो टेंजिबल इनटेंजिबल गुड्स दोनों तरीके से चीजें हो रही हैं। तो हो सकता है इंडिया का कोई टीचर सुबह लॉगिन करके यूएसए किसी बच्चे को पढ़ाता हो, ऐसी बहुत सी चीजें हो रही हैं आज के डेट में। तो ग्लोबलाइजेशन के फोर्सेस के चलते पॉलिसी मेकिंग में एक रिफॉर्म्ड अप्रोच की जरूरत है और ये रिफॉर्म्ड अप्रोच NITI Aayog के थ्रू आएगी।
फिर सबसे इंपॉर्टेंट कुछ पॉइंट्स ओवरलैप कर रहे हैं, वो है रोल ऑफ द स्टेट्स. भाई इंडियन स्टेट्स को इंपॉर्टेंस प्लानिंग कमीशन में उतनी नहीं मिली है, ये बात देखिए बिल्कुल सही है। नवे फाइव ईयर प्लान तक तो इंडियन स्टेट्स को बिल्कुल इंपॉर्टेंस नहीं मिली थी, दसवें फाइव ईयर प्लान में लिमिटेड मिली, ग्यारहवें बारहवें में स्टेट्स को थोड़ी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी गई। और अगर नेशनल डेवलपमेंट करना है तो नेशन क्या है, स्टेट ही तो है, इलाका क्या है, स्टेट ही तो है। तो ऑब्वियस ही बात है जब तक इन स्टेट्स को आप फाइनेंशियल ऑटोनॉमी और बाकी प्रकार की ऑटोनॉमी नहीं दोगे और केंद्र की सरकारी पॉलिसी बना के बोलेगी कि one size fits all approach, तो वो चल नहीं पाएगा। इसलिए स्टेट, स्टेट्स को ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की जरूरत है और ये इंपॉर्टेंस कहीं ना कहीं NITI Aayog के थ्रू गई। और फिर टेक्नोलॉजी पैराडाइम, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में बाकी प्रकार की टेक्नोलॉजी जैसे मशीन लर्निंग, डिजाइन, इन्फॉर्म, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये सब आगे बढ़ गई हैं। इकोसिस्टम्स कहीं ना कहीं टेक्नोलॉजी के बेसिस पे एसोसिएट कर रहे हैं। टेक्नोलॉजी के चलते ट्रांसपेरेंसी का रोल इंपॉर्टेंट आ गया है, गवर्नमेंट को अकाउंटेबल करना है, इसलिए पॉलिसी और गवर्नेंस को टेक्नोलॉजिकल एफिशिएंसी और ट्रांसपेरेंसी के पर्सपेक्टिव से देखने के लिए NITI Aayog बना गया। तो ये कुल मिला के ये सारे चेंजेस के लिए ये जो चेंज है कैसे आया, तो NITI Aayog के थ्रू आया। NITI Aayog के थ्रू जो चेंज लाया गया है इसकी बात कहीं ना कहीं एट्थ प्लान डॉक्यूमेंट में भी की गई थी 1992 1997 में। उस समय पे भी ये बोला गया था, चूंकि देखिए 1992 और 97 वाला ये जो एट्थ फाइव ईयर प्लान है ये एक ऐसे समय पे आया था जिस समय पे ऑलरेडी लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन और ग्लोबलाइजेशन हो रहा था हमारी इकोनॉमी में। तो ऑब्वियस ही बात है उस समय पे सरकार का बहुत ध्यान होगा कि नहीं भाई कहीं ना कहीं राइट्स देने पड़ेंगे, ओवरऑल आप कह सकते हो कि थोड़े बहुत रिफॉर्म्स करने पड़ेंगे। तो उस समय पे प्लानिंग कमीशन के काम करने के तरीके में रिफॉर्म करने की बात की गई थी, थोड़ा बहुत रिफॉर्म किया भी गया था, बट NITI Aayog जितना रेवोल्यूशनरी रिफॉर्म नहीं हुआ था पहले। फिर प्लानिंग कमीशन को बदलने की और भी कौन-कौन सी डिमांड्स थी, तो देखिए स्टैंडिंग कमेटी ऑन फाइनेंस बनी थी फिफ्टींथ लोकसभा की, उसने अपनी thirty fifth report on demand for grants 2011-12 में बोला कि भाई कहीं ना कहीं प्लानिंग कमीशन को इमर्जिंग सोशल रियलिटीज के हिसाब से अपने आप को री इन्वेंट करने की जरूरत है। तो मतलब बीजेपी की सरकार आने से पहले ही कांग्रेस की सरकार के समय पे बहुत से ऐसी वॉइसेस उठ रही थी जो प्लानिंग कमीशन को बदलने की बात कर रही थी। फिर खुद डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने, जो कि प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने अपने फेयरवेल एड्रेस में बोला कि भाई प्लानिंग कमीशन की चेंज करने की जरूरत है, एक डिफरेंट एरा है, इस डिफरेंट एरा में नई टूल्स और नई अप्रोचेस को जरूरत है, इसलिए प्लानिंग कमीशन को बदलना चाहिए। और देखोगे जैसे ही नई सरकार आई, धड़ल्ले से प्लानिंग कमीशन को उखाड़ फेंका गया। मैं आपको एक बात बताऊं, एक्चुअली में प्लानिंग कमीशन कुछ जगहों पे बहुत ज्यादा गलत था। प्लानिंग कमीशन में ये जो मॉन्टेक सिंह अहलूवालिया थे, इनकी बहुत चलती थी, ओके, और कहीं ना कहीं बहुत सारे कैबिनेट मिनिस्टर से ज्यादा स्ट्रांग थे, खुद उनके पास कैबिनेट की मिनिस्टर के बराबर की औकात का दर्जा था। तो कभी कभी प्लानिंग कमीशन ने अच्छे तरीके से काम नहीं किया, ये नहीं बोला सकता कि प्लानिंग कमीशन ने कभी भी अच्छे तरीके से काम नहीं किया, बट कहीं ना कहीं प्लानिंग कमीशन के काम करने के तरीके में कुछ फ्लॉज थे, उसको बदलना जरूरत था और सरकार ने रेवोल्यूशनरी तरीके से बदल दिया। इसीलिए आप देखोगे कि जब प्लानिंग कमीशन खत्म किया गया और नई सरकार ने NITI Aayog बनाया तो ज्यादा क्रिटिसाइजमेंट नहीं हुआ NITI Aayog का, क्योंकि कहीं ना कहीं देश के लोगों को भी लग रहा था कि इस प्लानिंग कमीशन को बदलने की जरूरत है। ठीक है भाई, NITI Aayog आएगा। अब कहीं ना कहीं इंडिया के नेशनहुड में मैच्योरिटी की जरूरत थी, डीपनिंग की जरूरत थी, प्लूरलिज्म की, डिसेंट्रलाइजेशन की, तो यहाँ पे NITI Aayog आया और NITI Aayog में स्टेट गवर्नमेंट्स और लोकल बॉडीज को इक्वल पार्टनर्स बनाया गया। तो NITI Aayog में ये बोला गया कि सबसे पहले तो हमको ये जरूरत जरूरत, समझने की जरूरत है कि लोकल लेवल पे लोगों की डेवलपमेंटल नीड्स और एस्पिरेशंस क्या हैं। दूसरी बात, जो लोकल रियलिटीज है उनको नेशनल पॉलिसीज और प्रोग्राम्स में इंप्लीमेंट करने की जरूरत है। तो NITI Aayog यहाँ पे कुछ आइडियाज के साथ आया। अब इन आइडियाज को मैं बहुत ज्यादा इन्यूमरेट नहीं करूंगा, ये आइडियाज आप खुद से भी Ramesh Singh में पढ़ सकते हैं। हालांकि मैं बोलूंगा कि पढ़ने की जरूरत नहीं है, जितना मैं यहाँ पे समझा रहा हूँ उतना ही बहुत है। अगर इतना भी आप समझ जाओ इनफ है, क्योंकि ये कहीं आपको लिखना नहीं होगा, ये ऑटोमेटिकली पॉइंट्स आपके दिमाग में आ जाएंगे जब आप करंट के साथ रिलेट करके इनको पढ़ोगे। सबसे पहली चीज जो NITI Aayog ने बात की वो थी कोऑपरेटिव और कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म। सिंपल बात है कि राज्य की सरकार केंद्र की सरकार के साथ मिलकर काम करे और at the same point of time राज्य की सरकारें दूसरी राज्य की सरकारों के साथ कॉम्पीट करें, ताकि अपनी अपनी जगहों पे सोशल और डेवलपमेंटल इंडिकेटर्स को और अच्छे तरीके से आगे ले जा सकें। तो कॉम्पिटिटिव फेडरलिज्म और कोऑपरेटिव फेडरलिज्म, इसके ऊपर यहां पे जोर मारा गया। फिर बात की गई shared national agenda. Shared national agenda मतलब कि एक शेयर्ड विजन होना चाहिए नेशनल डेवलपमेंट प्रायोरिटीज का, स्ट्रैटेजी का। कहने का मतलब ये नहीं है कि प्राइम मिनिस्टर अलग तरीके से सोच रहे हैं कि मैं देश को डेवलप करूंगा, चीफ मिनिस्टर अलग तरीके से सोच रहे हैं मैं देश को डेवलप करूंगा। कहीं ना कहीं देश के डेवलपमेंट की ट्रेजेक्ट्री यूनिफॉर्म होनी चाहिए, क्योंकि अगर ट्रेजेक्ट्री अलग है तो प्राइम मिनिस्टर अलग प्रोग्राम इंप्लीमेंट करते नजर आएंगे और राज्य के चीफ मिनिस्टर अलग प्रोग्राम इंप्लीमेंट करते हुए नजर आएंगे। तो प्रोग्राम के इंप्लीमेंटेशन से पहले ही गवर्निंग काउंसिल में प्राइम मिनिस्टर और चीफ मिनिस्टर बैठ के पहले ही बात कर लेंगे कि हमको प्रोग्राम को कैसे इंप्लीमेंट करना है। फिर भाई NITI Aayog को बोला गया states best friend at the centre. तो अगर NITI Aayog को किसी भी डेवलपमेंटल एक्सपेंडिचर के लिए पैसा चाहिए या NITI Aayog को किसी पर्टिकुलर स्कीम में मदद चाहिए, तो केंद्र की सरकार पे जो सबसे पहला ऑर्गेनाइजेशन है जहां पे राज्य सरकार अपनी बात जाके बोल सकता है वो NITI Aayog है। तो NITI Aayog में अलग अलग तरीके से गवर्निंग काउंसिल में ये राज्य के चीफ मिनिस्टर बैठ के बता सकते हैं। और आपको पता है ना कि NITI Aayog में एक रीजनल काउंसिल भी बनती है, उसके बारे में मैं आपको थोड़ी देर में बताता हूं। तो कुल मिला के NITI Aayog के थ्रू से केंद्र सरकार के साथ जुड़ पाना अब राज्य की सरकार के लिए बहुत आसान हो गया था, इसलिए बोला गया states best friend at the centre. फिर क्या बोला गया? डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग। तो यहाँ पे डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग कैसे? पहले टॉप डाउन अप्रोच थी, तो प्लानिंग कमीशन ऊपर से प्लान बनाता था और नीचे प्लान इंप्लीमेंट हो जाता था। अब बॉटम अप अप्रोच है, मतलब NITI Aayog के अंदर पहले बहस होगी और ये जो States हैं वो अपने अपने इनपुट्स देंगे, उन इनपुट्स के आधार पर केंद्र की सरकार एक नियम कानून बनाएगी। तो क्या हो गया? डिसेंट्रलाइज्ड प्लानिंग हो गया। फिर विजन और सिनारियो प्लानिंग, ये सब वही बातें बोल रहे हैं। डोमेन स्ट्रेटजीज कि भाई अलग अलग डोमेन्स में प्रोग्राम में सिंक्रोनाइजेशन होना चाहिए। तो हेल्थ के फील्ड में अगर केंद्र सरकार कोई पॉलिसी इंप्लीमेंट कर रही है, राज्य की सरकार पॉलिसी इंप्लीमेंट कर रही है, तो वो दोनों एक ही टारगेट ग्रुप को टारगेट करते ना फिरे, कहीं ना कहीं सिंक्रोनाइजेशन हो, पैसों का सही तरीके से खर्चा हो। नेटवर्क ऑफ एक्सपर्टीज, कहीं ना कहीं NITI Aayog में स्पेसिफिक आप कह सकते हो एक्सपर्ट्स बैठाए गए हैं, जिसमें नेशनल एक्सपर्ट्स भी हैं, इंटरनेशनल एक्सपर्ट्स भी हैं, प्रैक्टिशनर्स हैं, दूसरे पार्टनर्स हैं, जो कि बैठ के केंद्र की सरकार को और राज्य की सरकार को ये बता सकते हैं कि भाई ये करिए तो ये सही रहेगा, ये करने से ये ठीक हो जाएगा। फिर आप बोलोगे साउंडिंग बोर्ड, साउंडिंग बोर्ड क्या है? तो एक इन हाउस साउंडिंग बोर्ड है NITI Aayog में, जहां पे जो गवर्नमेंट की पोजीशन है, गवर्नमेंट अगर मान लो कोई प्रोविजन लाने की कोशिश कर रही है, उस प्रोविजन के खिलाफ क्या क्रिटिसिज्म है, उस प्रोविजन के इंप्लीमेंट करने से राज्य की सरकार को क्या नुकसान हो सकता है, इन सब चीजों के बारे में इस बोर्ड में बात होगी, तो सही समय पे चीजों को बदला जा सकता है। फिर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज, नॉलेज एंड इनोवेशन हब। यहाँ पे जो NITI Aayog है इसको accumulator as well as disseminator बताया जा रहा है रिसर्च एंड बेस्ट प्रैक्टिसेस का। दुनिया भर में जहां जहां पे भी गुड गवर्नेंस हो रही है, दुनिया भर में जहां जहां भी साइंस एंड टेक्नोलॉजी की फील्ड में, सोशल फील्ड में अच्छा काम हो रहा है, उस रिसर्च को पहले तो NITI Aayog एक्यूमुलेट करेगा, फिर इस रिसर्च को इंडिया के अलग अलग राज्य की सरकारों में इंप्लीमेंट करने के ऊपर NITI Aayog बातचीत करेगा, और उसके लिए नॉलेज और इनोवेशन हब बनेगा जहां पे NITI Aayog बेस्ट प्रैक्टिसेस को एक्यूमुलेट भी कर रहा है और at the same point of time वो अलग अलग राज्य की सरकारों के साथ बातचीत करके इंप्लीमेंट करने की भी कोशिश कर रहा है। फिर हार्मोनाइजेशन में क्या बोला गया, तो जो अलग अलग सरकारी लेवल्स हैं वो सरकारी लेवल्स आपस में एक दूसरे के साथ लड़ते ना नजर आए, उनके बीच में कम्युनिकेशन हो, कोऑर्डिनेशन हो, कोलैबोरेशन हो, कन्वर्जेंस हो, ये काम करेगा NITI Aayog. कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन करेगा, तो अगर किसी एक मिनिस्ट्री के किसी दो डिपार्टमेंट्स के बीच में कोई लड़ाई हो जाए, या किसी पर्टिकुलर इश्यू को लेकर दो मिनिस्ट्रीज के बीच में बहस हो जाए, या किन्हीं दो राज्य की सरकारों के बीच में बहस हो जाए, तो ऐसे रिस्पेक्ट में कॉन्फ्लिक्ट रेजोल्यूशन के लिए NITI Aayog यहाँ पे काम करेगा। फिर मॉनिटरिंग एंड इवैल्यूएशन कैसे करेगा, इसके लिए तो डीएमईओ की बात मैं आपसे कर ही चुका हूं। कैपेसिटी बिल्डिंग करना, टेक्नोलॉजिकल अपग्रेडेशन करना, internal consultancy, coordinating interface with the world, ये सब कहीं ना कहीं NITI Aayog कर रहा है।
ये सब NITI Aayog के काम है। मैं आपको एक बात बताता हूँ, NITI Aayog के Functions के बारे में अगर आपसे बात की जाए ना, अगर आप इसकी हेडिंग याद रख सको तो इस हेडिंग के अंदर पॉइंट्स तो आप लिख ही दोगे। कुल मिला के जब भी आप यूपीएससी में मेंस के आंसर लिख रहे होते हो ना, तो उन मेंस के आंसर्स को लिखते वक्त टाइटल ढूंढ पाना मुश्किल होता है। क्या होता है कि जब भी आप मेंस का आंसर लिखोगे आपको एक स्ट्रक्चर बनाना पड़ेगा आंसर्स का, वो स्ट्रक्चर्स को बहुत सारी हेडिंग्स देनी पड़ेंगी। इससे क्या होता है कि आंसर में एक रिफाइनमेंट आता है। तो अगर एक प्रॉपर हेडिंग दे पाते हो, जैसे फॉर एग्जाम्पल NITI Aayog का काम क्या है, एक तो होगा कि आपने 10 पॉइंट्स लिख दिए, दूसरा होगा कि 10 पॉइंट्स के साथ साथ उनको हेडिंग भी दी, तो capacity building, monitoring and evaluation, conflict resolution, knowledge and innovation hub, इस प्रकार की आपने हेडिंग्स दे दी। तो ये हेडिंग से कहीं ना कहीं आपके आंसर को एक वैल्यू एडिशन मिलता है। समझ गए? तो ये सब बातें। फिर गाइडिंग प्रिंसिपल में बहुत सारे गाइडिंग प्रिंसिपल्स यहाँ पे बताए जा रहे हैं। अंत्योदय, इंक्लूजन, विलेज लेवल पे क्या करना है, डेमोग्राफिक डिविडेंड को इंप्रूव करने के लिए क्या करना है, लोगों का पार्टिसिपेशन कैसे करना है, ये सब चीजें बताई गई हैं। बोल बच्चन टाइप की चीजें हैं, एडिटोरियल में इनके बारे में बात करते रहते हैं, आप चाहो तो अलग से पढ़ लो, कुछ भी खास उसमें अलग है नहीं जो मैं बार बार बताऊं, इनडायरेक्ट टर्म्स में आपको बता ही चुका हूं। NITI Aayog के स्ट्रक्चर की बात की जाए तो भाई डी फैक्टो चेयरमैन है प्राइम मिनिस्टर साहब, उसके नीचे आती है गवर्निंग काउंसिल। ये गवर्निंग काउंसिल सबसे मेन बॉडी है, यहाँ पे प्रधानमंत्री भी बैठते हैं और सारे States के चीफ मिनिस्टर और lieutenant governor of union territories बैठते हैं। यहाँ पे सब बात करेंगे और गवर्निंग काउंसिल जब किसी एक पर्टिकुलर मुद्दे को अप्रूवल दे देगी तब उस चीज के ऊपर पॉलिसी बनाई जाएगी। तो ऑटोमेटिकली गवर्निंग काउंसिल के अंदर सारे States के रिप्रेजेंटेटिव बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे जो पॉलिसी बनेगी वो ऑब्वियस सी बात है ओवरऑल रिप्रेजेंटेटिव होगी। फिर रीजनल काउंसिल भी बनाए जाते हैं, तो अगर किसी पर्टिकुलर इशू को या किसी पर्टिकुलर इंपॉर्टेंट कंटिजेंसी को एड्रेस करना है, उसके लिए स्ट्रैटेजी और प्लान करना है, तो उसके लिए रीजनल काउंसिल्स बनाए जा सकते हैं। इन रीजनल काउंसिल्स में हो सकता है कुछ States हो या कुछ States के पर्टिकुलर इलाके हो, वहां के रिप्रेजेंटेटिव्स हो, तो वो आएंगे, अपना व्यू पॉइंट देंगे, सारे एक्सपर्ट्स बातचीत करेंगे और एक कोऑर्डिनेटेड अप्रोच से एक फाइनल ऐसा प्लान बनाने की कोशिश की जाएगी जिसके ऊपर सबकी हामी होगी। फिर रीजनल काउंसिल्स में कौन कौन होगा, special invitees, full time organisation framework कैसे होगा, तो वाइस चेयरमैन है, वाइस चेयरमैन पीएम अपॉइंट करते हैं, मेंबर्स होते हैं फुल टाइम, दो पार्ट टाइम मेंबर्स होंगे लीडिंग यूनिवर्सिटीज के रिसर्च ऑर्गेनाइजेशंस के, एक्स ऑफिशियो मेंबर्स होंगे तो चार मेंबर्स एक्स ऑफिशियो मेंबर्स हो सकते हैं, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होंगे जिनको पीएम नॉमिनेट करेगा, एक चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर होगा जिसको पीएम नॉमिनेट करेगा for a fixed tenure, he would be a rank of the secretary to the government of India. ये आप हो सकते हो अगर कल की डेट में सीनियर आईएएस ऑफिसर बन के आप जाते हो। और एक सचिवालय होगा NITI Aayog का, वो तो चाहिए NITI Aayog के काम को करने के लिए कोई ना कहीं तो सचिवालय चाहिए जहां पे उसका कागजी काम किया जाएगा। और Specialized Wing कौन कौन सी है NITI Aayog में, तो रिसर्च विंग अलग है जहां पे चीजों के ऊपर रिसर्च होगी, कंसल्टेंसी विंग अलग है जहां पे भाई अलग अलग प्लेयर्स के साथ बातचीत करने के लिए बीच में कंसल्टेंसी सर्विसेज प्रोवाइड करेगा। फिर टीम इंडिया विंग, ये विंग अलग अलग प्रकार से काम करती हैं। तो एक प्रकार से NITI Aayog को व्हीकल ऑफ गुड गवर्नेंस बनाया गया। ये सब बोल बच्चन बातें हैं, दोबारा मैं क्या ही बोलूं आपके सामने। तो NITI Aayog के बारे में एक बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है। ओके, NITI Aayog बहुत सारे आप कह सकते हो पब्लिकेशंस भी निकालता है, जैसे कि थ्री ईयर एक्शन एजेंडा निकाला है, ओके, और भी आप सब सेवन ईयर स्ट्रेटजी फ्रेमवर्क निकाला, बट ये फ्रेमवर्क आपके लिए जरूरी नहीं है। NITI Aayog के रिस्पेक्ट में अगर कुछ और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने जो लिंक्स दिए हैं वो आप देख सकते हो। कुल मिला के अगर आप कुछ और एक्स्ट्रा पढ़ना चाहते हो तो ये जो व्हीकल ऑफ गुड गवर्नेंस क्या है ये आप यहीं पढ़ लो मेरी पीपीटी को पॉज करके। तो ये व्हीकल ऑफ गुड गवर्नेंस जब आप पढ़ लोगे तो आपको वही चीजें पता चल जाएंगी जो मैंने यहाँ पे आपको बताई हैं, और उनके बारे में अक्सर कर हम लोग एडिटोरियल में भी डिस्कस करते रहते हैं। तो NITI Aayog के रिस्पेक्ट में इनफ इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है, इससे ज्यादा इंफॉर्मेशन में आपको घुसने की जरूरत नहीं है। इससे ज्यादा अगर NITI Aayog में घुसना तो करंट अफेयर्स से रिलेटेड जो भी NITI Aayog के काम है उसमें घुसना वो ज्यादा जरूरी है, क्योंकि एग्जाम्स में वो आपसे ज्यादा पूछे जाएंगे। बट चूंकि Ramesh Singh में हमको हर इकोनॉमी के कंसेप्ट की थ्योरी भी पढ़नी होती है, इसलिए मैं यहाँ पे डिटेल में आपको इतनी चीजें बताई हैं। तो I hope आपको मेरे एफर्ट्स यहाँ पे पसंद आ रहे होंगे दोस्तों। मैं आपसे बस ये रिक्वेस्ट है कि ज्यादा से ज्यादा लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा। अब हम लोग पहुंच चुके हैं कहीं ना कहीं चैप्टर नंबर सिक्स इकोनॉमिक रिफॉर्म्स पे, और अगले में मैं आपके साथ इकोनॉमिक रिफॉर्म्स डिस्कस करूंगा। So thank you for watching friends, have a great day, good bye.